अटेक किये थे भारती जंता पार्टी के नेता और प्रधान मंतरी पर दूसरी बात उन्होंने जिस तरीके से धेड़ सारे फ्री वीज की घोशना की कि एक लाख रूपए हम महिलाओं को देंगे अब अगर चार क्रोण महिलाओं को एक लाख रूपए वो देना चाहते हैं सि अगर युवाओं को ये नौकरी दे देंगे 30 लाख युवाओं को तुरंट और एपरेंटिस सिप देंगे तो उसमें एक लाख साला ना देंगे तो करीब 40 लाख करोण कम से कम वहां खर्च होगा यानि 80 लाख करोण रूपए का बजट तो यहीं पहुंच जाता है इसके देंगे तो अभी 2 लाख करोण रूपए हर साल जो है फ्री अनाज देने पर खर्च होते हैं तब 4 लाख करोण रूपए हर साल खर्च होगा तो करीब 100 लाख करोण यानि 1 ट्रिलियन के आस पास का 1 ट्रिलियन का जो यह फ्री वीज की एनाउंसमेंट इनके द्वारा किये गये हैं वो हैं लेकिन जनता ने इसे एक्सेट किया क्यों एक्सेट किया कि एक ट्रेंड बन गया है भारती जन्मानस में खासतर तौर पे गरीब को ऐसा लगता है कि राजनेतिक दल सिर्फ हमको फ्री में देने के लिए होते हैं और इस पूरे चुनाव में जो सबसे प्रनेरेटिब था, वो था कि सम्विधान बचाओ तो सम्विधान और आरक्षन जैसे सम्विधान पूरा-पूरा सिर्फ आरक्षन के लिए बना है और कुछ है ही नहीं सम्विधान में जो चीज़ें के खिलाफ जबरदस्त नाइरेटिव था बीजेपी कहीं से उसको काउंटर नहीं कर पा रही थी मैं ऐसा समझता हूँ कि शायद इसमें जो प्लेट फॉर्म है उनके द्वारा भी इस बात को प्रमोट किया गया कि जो चीज़ें खिलाफ में हैं उसमें के और बारी खाबर बारी खाबर ब्रेकिंग यूज इसमें आ रही है कि आज़ा चल प्रश्चिम से